नमस्कार, मैं हूँ राजेश सिन्हा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इजराइल की। हम बात करेंगे इजराइल की नई एयर डिफेंस सिस्टम की। जब भी आपके जेहन में इजराइल शब्द आता है तो आपके सामने एक ऐसे देश की छवि उभर आती है जो कभी बहुत ही मजबूत किला होता था, उसके पास आयरन डोम जैसा एंटी मिसाइल सिस्टम होता था और पूरी दुनिया ये जानती थी कि इजराइल पर अटैक नहीं किया जा सकता है, कम से कम एयर के रास्ते। लेकिन जब 7 अक्टूबर को Hamas के लड़ाकों ने 5000 से ज़्यादा मिसाइलें दाग दी थी इजराइल के ऊपर, तो उस वक्त इजराइल का जो एंटी डोम सिस्टम था वो पूरी तरह कामयाब नहीं हो पाया था और बड़ी संख्या में जो मिसाइलें थी Hamas के लड़ाकों के द्वारा दागी गई वो इजराइल के अंदर जा गिरी थी और नुकसान पहुंचाया था। और दुनिया को ये लगने लगा था कि इजराइल के पास फुल प्रूफ एक एंटी एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है, उसमें भी लूप होल्स हैं और वहां भी आकाश मार्ग से एयर के रास्ते से अटैक किया जा सकता है। लेकिन अभी जो खबरें निकल कर आ रही हैं इजराइल से वो ये है, अगर इजराइल के दावों की मान लें तो अब फिर से इजराइल अभेद्य किला बन गया है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि इजराइल ने अब दावा किया है, यह जानकारी बताई है दुनिया को कि उसने एक ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम को बना लिया है जो अभेद्य है, जिसको काटा नहीं जा सकता है, भेद नहीं किया जा सकता है, तोड़ा नहीं जा सकता है। इसका अगर मैं सीधे शब्दों में आपको बताऊं तो कहने का यह मतलब है कि अब इजराइल ये कह रहा है कि दोबारा अगर Hamas के जो लड़ाके हैं उन्होंने फिर से ऐसा ही मिसाइलों से हमला कर दिया तो अब इजराइल के पास एक ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम आ गया है जिससे उनको वो रोक सकता है। और अब जो नया सिस्टम इजराइल ने बना लिया है उसमें वो एक ही साथ बहुत सारी मिसाइलों को, ड्रोन्स को और प्लेन्स के अटैक को रोक सकता है। और इसीलिए इजराइल ने कहा है कि ये ऑल इन वन है, यानी कि जो नया एयर डिफेंस सिस्टम इजराइल ने बना लिया है वो ऑल इन वन है और इजराइल एक अभेद्य किला में तब्दील हो गया है। तो आइए सबसे पहले अब ये देख लेते हैं कि इजराइल के अखबारों में क्या छप रहा है इसके बारे में। तो ये है the Jerusalem post. Jerusalem post में ये जानकारी दी गई है, Rafael Advanced Defense Systems and the Defense Ministry successfully completed an experiment in the Rafael made Spyder all-in-one air defense system on Wednesday, the Defense Ministry said. ये जो फोटोग्राफ है ये उसी एयर डिफेंस सिस्टम का है। ये जो मिसाइल दागा गया है उसमें यहां पर लिखा गया है, amid drone threats, Israel Spyder air defence system shoots down UAV.
ये एक वीडियो भी जारी किया है यहाँ पर इजराइल ने, और उसमें ये दिखाया गया है कि एक लाल रंग का एक ड्रोन है, उसे उड़ाया गया और फिर इस एयर डिफेंस सिस्टम से ये मिसाइल दाग करके उसे गिरा दिया गया। अब देख लेते हैं कि जेरूसलम पोस्ट के बाद यहाँ पर टाइम्स ऑफ इजराइल ने क्या लिखा है इस खबर के बारे में। Spyder all in one air defence system undergo successful test, says Rafael. इसमें आगे ये अखबार लिखता है, according to Rafael it can be deployed as part of an existing Spyder battery और बी यूज्ड इंडिपेंडेंटली। इसके कहने का मतलब यह है कि वहां पर चूंकि पहले से भी इस तरह की स्पाइडर मिसाइल सिस्टम है वहां पर, तो या तो उसी बैटरी के साथ ही इसे लगा दिया जाएगा या फिर अलग से भी इसे डिप्लॉय किया जा सकता है। In a test last week the system downed a drone, footage released by the firm shows. Spyder is a system developed by Rafael that Israel exports to other countries and does not use itself, unlike the Iron Dome. मतलब ये जानकारी बता रही है कि पहले से भी ऐसे ही स्पाइडर मिसाइल्स इसके पास थे इजराइल को, जब वो खुद भी यूज नहीं करता था, वो उसे एक्सपोर्ट्स करता था दुनिया भर के देशों को। जैसे कि आयरन डोम उसके पास तो है ही, आयरन डोम वो खुद यूज करता है, लेकिन वो जो ये जो सिस्टम था स्पाइडर मिसाइल का, उसे वो खुद यूज नहीं करता था। लेकिन अब जब से Hamas के लड़ाकों ने वहां पर हमला कर दिया था और जब से युद्ध चल रहा है Hamas और इजराइल के बीच में, तो अब इजराइल ने एक ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम को बना लिया है और दुनिया को यह कह दिया है कि हमारे पास अब एक नया एयर डिफेंस सिस्टम हो गया है और अब ऐसा लग रहा है कि इजराइल इसे तैनात करेगा और किसी भी संभावित मिसाइल या किसी भी एयरबॉर्न किसी भी खतरे को रोकने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इजराइल ने एक नए एयर डिफेंस सिस्टम का सफल ट्रायल कर लिया है, जिसमें सतह से हवा में मार करने वाली स्पाइडर मिसाइल सिस्टम भी शामिल है। राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम के द्वारा बनाया गया यह एयर डिफेंस सिस्टम एक बार में ड्रोन, अटैक हेलिकॉप्टर, एयरक्राफ्ट, क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल्स, यहां तक कि प्रिसीजन गाइडेड हथियारों को भी गिरा सकता है। यही मैं पहले के स्लाइड में आपको बता रहा था कि ये ऑल इन वन एक एयर डिफेंस सिस्टम है, जहां पर अगर आप मान लीजिए कि आप अटैक के मोड में हैं, वहां पर आपकी तरफ संभावित खतरा है और आपको पता चल गया है कि उस तरफ से ड्रोन भी आ रहा है, मिसाइल्स भी आ रहे हैं, चॉपर भी आ रहे हैं, तो ये एक ऐसा सिस्टम बना लिया गया है कि एक साथ उन सबको गिराया जा सकता है। तो आइए अब सीधा ये देख लेते हैं कि राफेल ने इसके बारे में क्या कहा है। जिसने, जिस कंपनी ने बनाया है इस एयर डिफेंस सिस्टम को, उसके वेबसाइट पर इसके बारे में क्या जानकारी दी गई है। ये राफेल की वेबसाइट पे है लिखा हुआ, राफेल एंड IMOD, यानी कि इजराइल की defence ministry, DDRND complete successfully successful test of advanced Spyder air defence system in its latest all in one configuration. मतलब यह है कि यह जानकारी इस कंपनी की वेबसाइट पे है राफेल के, कि वहाँ की सरकार ने, यानी कि इसराइल की सरकार ने और राफेल ने मिलकर के एक ऐसा सिस्टम को सक्सेसफुली उन्होंने टेस्ट कर लिया जिसमें कि उसका जो कॉन्फ़िगरेशन है जो पहले से वो ज़्यादा एडवांस्ड है और ऑल इन वन है। जैसे मैंने कहा कि बहुत सारे टारगेट्स जो होते हैं, ड्रोन है, चॉपर है, मिसाइल, सबको ये एक साथ गिरा सकता है। आगे इस वेबसाइट में लिखा हुआ है राफेल के, Rafael in collaboration with IMOD has successfully completed a test of the advanced Spyder air defense system in its latest unique configuration all in one. The test included the interception of UAV in a challenging operational scenario, achieving a direct and effective hit. जो मैं आपको पहले बता रहा था कि जब इसका टेस्ट फायर हुआ था, जब इसको लॉन्च किया गया था टेस्ट करने के लिए, तो एक यूएवी को, एक ड्रोन को उड़ाया गया और फिर उसे गिरा दिया गया। यही जानकारी यहां पर यह वेबसाइट दे रही है राफेल की। The Spyder system produced by Rafael is operationally used by several military forces worldwide, providing air defense solutions against various airborne threats, including missiles, UAVs, aircraft, helicopters and tactical ballistic missiles. ये जानकारी बता रही है कि जो स्पाइडर सिस्टम है वो दुनिया भर में यूज पहले से किया जा रहा है और जो उसका जो उसकी जो खास बात है वो यही है कि किसी भी तरह का एयरबॉर्न अगर थ्रेट्स होता है तो उसे वो टैकल कर लेता है। और यहाँ पर जो ऊपर में जानकारी दी गई वो ये थी कि इसका जो लेटेस्ट कॉन्फ़िगरेशन है उसे ऑल इन वन बना दिया गया है और इसीलिए अब ये कहा जा रहा है कि इजराइल ने एक ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम बना लिया जिससे इजराइल जो है एक अभेद्य किला के रूप में तब्दील हो गया है। हर मौसम में काम करने वाले स्पाइडर के दो वेरिएंट्स हैं, एक स्पाइडर एस आर यानी स्पाइडर शॉर्ट रेंज और दूसरा स्पाइडर एम आर यानी कि मीडियम रेंज। ये मिसाइलें 4900 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से टारगेट की ओर बढ़ती हैं और टारगेट को लक्ष्य करने के बाद दाग दीजिए और उसके बाद भूल जाइए। मतलब इसका कॉन्सेप्ट ये है कि ये जो मिसाइलें हैं वो इतनी अचूक होती हैं कि एक बार अगर आपने लॉक कर दिया टारगेट को, आपने पहचान लिया कि ये जो सामने दिख रहा है वो होस्टाइल है, दुश्मन है, और आपने इसे लॉक करके अगर इसे दाग दिया है इस मिसाइल को, तो आप भूल जाइए, क्योंकि ये हर हाल में उसका पीछा करके उसे बर्बाद कर देती है। ये तब तक पीछा नहीं छोड़ती जब तक उसका खात्मा ना हो जाए, यानी दागो और भूल जाओ। यही कहा गया है इस मिसाइल के बारे में कि आपने एक बार दाग दिया तो आप भूल जाइए। आइए अब आगे देखते हैं कि राफेल के वेबसाइट पर इस स्पाइडर जो वेरिएंट्स है और स्पाइडर जो मिसाइल सिस्टम है उसके बारे में और क्या जानकारी है।
Spyder MR और Spyder LR offer medium and long range target interception through vertical launch while pushing the defence envelope up to 80 kilometres radius. 80 kilometres के रेडियस में चलता है ये। इसका मतलब होता है कि इन जो, जो मिसाइलें हैं इनको आप जब लॉन्च करते हैं तो ये वर्टिकल ऊपर जाती है और उसमें 80 किलोमीटर का जो रेडियस होता है उसमें ये डिफेंस देती है और उसके अंदर जैसे ही कोई कुछ भी आता है जो थ्रेट परसेप्शन के साथ होता है, जो लगता है कि ये हॉस्टाइल है और ये हमारा टारगेट है, वो उसे बर्बाद कर देती है। Both systems enable a 360 degree launch within seconds of target being declared hostile and provide all weather multi launch and net centering capabilities. मतलब होता है कि ये जो दोनों जो मिसाइल जो सिस्टम्स है, दोनों जो शॉर्ट रेंज है और मीडियम रेंज है, दोनों इस तरह से बनाई गई है कि ये 360 डिग्री पे घूम करके किसी भी दिशा में टारगेट को बर्बाद कर सकती है। और जैसे ही इन्हें कह दिया जाता है कि ये टारगेट है, ये हॉस्टाइल ऑब्जेक्ट आ रहा है, इसे खत्म करना है, तो कुछ ही सेकंड्स में ये अपने टारगेट की तरफ बढ़ जाती हैं और उसे बर्बाद कर देती हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो उसका स्पीड है 4900 किलोमीटर पर आवर है। तो आप सोच सकते हैं कि अगर अटैक हो रहा हो, मान लीजिए कि इजराइल के ऊपर अगर दोबारा अटैक हो रहा हो और उसे बर्बाद करना हो, तो ये जो मिसाइल सिस्टम है, ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है, वो तो पलक झपकते ही आने वाले किसी भी मिसाइल को यूं तबाह कर देगा। The Spyder systems have advanced ECCM capabilities and use electric optical observation payloads as well as wireless data link communication. अब यहां पर और देख लेते हैं कि इसमें जो ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो और उसमें क्या-क्या खास बातें हैं। इस एयर डिफेंस सिस्टम को 8 पहियों वाले ट्रक पर आसानी से लोड किया जाता है, जिसमें missile launcher, radar, command and control system होता है और साथ ही इसके अलावा सर्विलांस और टारगेट एक्टिवेशन की तकनीक भी लगी होती है। मतलब ये होता है कि इस एक आठ, आठ पहियों वाला एक ट्रक होता है, उसके ऊपर इस सिस्टम को लगा दिया जाता है। मतलब ये हैंडी है, बहुत आसान है, इसकी मोबिलिटी बहुत आसान है। अगर कोई भारी भरकम सा कोई अगर ऑपरेशनल सिस्टम हो तो आपको एक जगह से ले जाने में, दूसरे जगह पहुंचाने में दिक्कत होती है, लेकिन ये चूंकि हल्का है और इसे सिर्फ 8 पहियों वाले एक ट्रक पर लगा दिया जाता है, तो बड़ी ही आसानी से इस एयर डिफेंस सिस्टम को आप कहीं भी ले जा सकते हैं। तो बात अगर इजराइल की हो रही है तो इजराइल अगर ऐसे बना करके एयर डिफेंस सिस्टम्स को अलग-अलग जगहों पर तैनात कर देगा तो आने वाले वक्त में इसे जब चाहे थोड़े ही देर में जैसे ही उसे कमांड मिलेगा, हाँ कुछ दूरी पे आगे जा करके फायर करना है इस तरह के डिफेंस सिस्टम को, और पता चल गया कि हाँ वो आने वाला जो ऑब्जेक्ट है वो हॉस्टाइल है यानी दुश्मन है, तो पलक झपकते अब इसे गिरा देगा। और इसीलिए अब इजराइल ये दावा कर रहा है कि पहले की तरह इजराइल फिर से एक अभेद्य किला बन गया है। जैसे पहले कहा जाता था कि आयरन डोम है इजराइल के पास और आप कम से कम एयर के रास्ते से आप इजराइल पर अटैक नहीं कर सकते हैं, और ये दोबारा से अब कहा जाने लगा है कि फिर से इजराइल ने एयर डिफेंस सिस्टम को इतना मजबूत कर लिया है कि अब जैसा कि इजराइल दावा कर रहा है कि दुनिया में अभी ऐसी कोई शक्ति नहीं है, कोई ऐसी मिसाइल नहीं है जो इस एयर डिफेंस सिस्टम को भेद सके। और अभी के लिए इतना ही। मैं फिर आऊंगा और ऐसी ही रोचक जानकारियां आपके लिए लेकर आता रहूंगा, लेकिन आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद।